अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम और welcome back to my YouTube channel Zaza Experience where I share my personal experience with you. आज की वीडियो है जी मेरी skincare routine, क्योंकि मुझे रिक्वेस्ट आ रही थी कि आप अपनी skincare routine भी हमारे साथ शेयर करें कि which products you are using. तो मैं बता दूं कि मैं उन्हीं प्रोडक्ट्स का रिव्यू करती हूं जिनको मैं यूज़ करती हूं। इनमें से ऑलमोस्ट सब प्रोडक्ट्स का ही रिव्यू आपको मेरे चैनल पे मिल जाएगा। इनमें से टू प्रोडक्ट्स आर न्यू जिनको मैं करंटली टेस्ट कर रही हूँ और इनका भी रिव्यू आपको इंशाल्लाह बहुत जल्द मिल जाएगा मेरे चैनल पे। तो ये जो skincare routine है ना, ये उन लोगों के लिए भी हो सकती है जिनकी स्किन जो है वो ऑयली है और कोमिडोजेनिक है। मैं आपको इन प्रोडक्ट्स का तरीका इस्तेमाल भी बता दूँ कि इनको मैं किस किस तरह लेयर करती हूँ और किस टाइम यूज़ करती हूँ। So yeah let's get start with today's video. सबसे पहले जी हमारी बेसिक चीज़ होती है वो होता है हमारा क्लिनज़र, ठीक है। ये है आजकल जो मैं क्लिनज़र टेस्ट आउट कर रही हूँ which is Skinera का daily gentle cleanser for all skin types, no drying formula. इसको मैंने परचेज़ किया है, I guess हफ्ता होने वाला है मुझे, हाँ। और इसको मैंने ए एम और पी एम दोनों टाइम लाइक यूज़ किया। देख लो इतना सारा इस्तेमाल हो भी चुका है। मैंने लेना था पॉसिबल का ही जेंटल क्लींजर, पर मुझे एक रिक्वेस्ट आई तो उन्होंने मुझे कहा कि आपने ऑलरेडी उसका टेस्ट आउट कर लिया है। ये भी टिकटॉक पे बहुत ही ज़्यादा वायरल एक जेंटल क्लींजर है, तो आप इसका भी रिव्यू शेयर करें। तो मैंने सोचा भाई ठीक है, वो उसका मैं ऑलरेडी कर चुकी हूँ, so why not testing out new products for you. So इस वजह से मैंने ये ऑर्डर किया था। मैं करंटली इसको टेस्ट आउट कर रही हूँ। इंशाल्लाह इंशाल्लाह आपको इस वीक नहीं तो नेक्स्ट वीक के स्टार्ट में इसका भी रिव्यू मिल जाएगा। ये हो गया क्लिनज़र जो मैं ए एम और पी एम दोनों टाइम यूज़ करती हूँ, ठीक है। उसके बाद आ जाता है दो चीज़ें जो मैं मॉइस्चराइजिंग के लिए यूज़ करती हूँ, which is the face moisturiser and the other thing is under eye gel cream. ये क्रीम है जी बाय Saeed Ghani, ठीक है। ये इनकी न्यूली लॉन्च है और इसको भी मुझे इस्तेमाल करते हुए काफ़ी टाइम हो चुका है और इंशाल्लाह इसका भी रिव्यू आपको इस वीक में या नेक्स्ट वीक के स्टार्ट में मिल जाएगा। अच्छा भाई, ये इनकी क्रीम है आई क्रीम, जिसकी प्राइस आई कि सिक्स सिक्सटी रुपीज़ है। Super bright under eye gel cream with caffeine and the hyaluronic acid. और ये यहाँ पे इसके सारे इंग्रेडिएंट्स वगैरह रखे हुए हैं। Twenty M L of product आपको मिलता है। बेसिकली ये इन्होंने ट्यूब बनाया है एक इंटरनेशनल ब्रांड का, so I hope so it works like that as well, क्योंकि पैकिंग के लिहाज से तो प्रोडक्ट बहुत ही ज़्यादा मिलता जुलता और अच्छा लगता है। एनीवेज, उसके बाद हम बात करेंगे जी एक फेस moisturizer की। This is the Possible feather light daily moisturiser. इसका रिव्यू मेरे चैनल पे ऑलरेडी मौजूद है। अगर आपकी स्किन कॉमेडोजेनिक है, ऑयली है, एक्नी प्रोन है और आपको कोई भी moisturizer सूट नहीं करता है, आपकी स्किन का बैरियर भी डिस्टर्ब है, so you can go with this one. इसका मैं ऑलरेडी सेकेंड ऑर्डर प्लेस कर चुकी हूँ। मेरा ये अभी ऑलमोस्ट ख़त्म हो चुका था, मैं वेट कर रही थी कि ये दोबारा रीस्टॉक हो तो मैं अपना जो है क्लिनजर और moisturizer इकट्ठा ऑर्डर करूँ, लेकिन फिर मुझे रिक्वेस्ट आ गई थी इस वाले क्लिनजर की, तो मैं इस वाले क्लिनजर के साथ ही चलेगी। तो फिर मैंने कहा चलो भाई अब इसको ऑर्डर कर देते हैं। तो इंशाल्लाह I guess कल परसों तक मुझे इसका सेकंड पार्सल भी जो है वो रिसीव हो जाएगा। और डिस्काउंट वगैरह कोई नहीं था, सो आई पे फुल अमाउंट। और I guess मेरा बिल बना था इसका sixteen hundred thirty rupees या सिक्सटीन एटी, या मुझे सही से याद नहीं है, इतना ही बना था with like D C. One more thing, अगर आप में से किसी ने ये वाली अंडर आई क्रीम यूज़ की है या कर रहे हैं, do let me know. और अगर आपके पास से कोई अच्छे ऑप्शंस हैं अंडर आई क्रीम के तो वो भी मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। अच्छा जी, next thing is the sun block. Sun block हो, सनस्क्रीन हो, आपको लाज़मतन लगाना चाहिए। ये मेरी जो है Sunbrick का मैं यूज़ करती हूँ और ये भी ऑलमोस्ट ख़त्म होने वाला है। इसका भी रिव्यू आपको मेरे चैनल पे मिल जाएगा। This is the A M skin care routine. ये है A M skin care routine. Now I am gonna talk about the P M skin care routine, यानी कि रात में की की शय लानी है। रात को बस भाई सन ब्लॉक निकाल दिया, बाकी यहाँ पे हमने ये सारी चीज़ें ऐड कर दी, ठीक है, और इसको यहाँ पे रख लेते हैं। फिर रात को मैं यही वाले क्लींजर से अपना फेस क्लींस कर लेती हूँ। फिर मैं यूज़ करती हूँ जी ये ट्रेगो का glycolic acid which is the five percent glycolic acid. अब बात यह है कि मैं यूज़ कर रही हूँ एक एक्टिव, अच्छा ये बिल्कुल थोड़ा सा रह गया, इसका भी रिव्यू आपको मेरे चैनल पे एनीवेज मिल जाएगा। मैं यूज़ कर रही हूँ एक एक्टिव, ठीक है, इसलिए मेरे ना ही moisturizer में, ना ही मेरे क्लींजर में और ना ही मेरे सनस्क्रीन में कोई भी एक्टिव मौजूद है, because I am already on the active ingredient, मुझे ज़रूरत नहीं है। वैसे अगर मेरी skincare routine में कोई एक्टिव ना हो तो मैं वीकली एक्सफोलिएशन भी रखती हूँ अपनी skincare routine में, लेकिन मैं अब इसको यूज़ कर रही हूँ कि ग्लाइकोलिक आपकी स्किन को डेली बेस पे भी एक्सफोलिएट करता है, तो आपको वीकली स्किन एक्सफोलिएट करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। इसलिए क्योंकि आप कर जो रहे हैं तो इतना ज़्यादा स्किन को एक्सफोलिएट करना बिल्कुल भी अच्छा नहीं होता स्किन के लिए। आई क्रीम लगा लेती हूँ and then then again layer with the moisturiser. आपको भी मैं यही मशवरा दूंगी कि अगर आप भी किसी एक्टिव इंग्रेडिएंट पे मौजूद हैं तो प्लीज़ उसको ही इस्तेमाल करें, ठीक है। उसके सिवा आप किसी और प्रोडक्ट का अंदर इस्तेमाल ना करें, क्योंकि ग्लाइकोलिक देखें आपके सारे मसलों को हल कर देता है, आपके कोमिडोन्स को भी ट्रीट करता है, उसके साथ ही साथ आपकी जो सारे जो निशानात आपके फेस पे आए हुए होते हैं, आपकी स्किन की डलनेस होती है, आपकी स्किन का जो टेक्सचर होता है, उन सबको भी ट्रीट करता है। फिर भी आप अपनी स्किन में एक और ब्राइटनिंग सीरम ऐड कर देंगे, वाइटनिंग सीरम ऐड कर देंगे, नाइट क्रीम ऐड कर देंगे, मतलब इतना ज़्यादा आपको एक्टिव एक्टिव इस्तेमाल करके क्या करना है। आप अपनी स्किन को सिर्फ हार्म करेंगे इतनी ज़्यादा चीज़ों को एक साथ इस्तेमाल करके। सो, इस वजह से मैं किसी भी चीज़ के अंदर कोई भी एक्टिव नहीं रखती हूँ, क्योंकि ऑलरेडी मेरे पास एक एक्टिव है। तो प्लीज़ मेक श्योर कि आप जिस चीज़ को इस्तेमाल कर रहे हैं उसको ही ठीक से इस्तेमाल करें। Next thing I am gonna share with you this, ये है भाई आपको फाइव हंड्रेड रुपीज़ में मिल जाती है। जैसे कि मौसम बदल रहा है, ठीक है, सर्दियाँ आ रही हैं, कई ऐसी स्किन है, मतलब ये बॉडी के लिए यूज़ करती हूँ मैं, फेस पे यूज़ नहीं करती। हाथ पाँव हैं, आपकी एड़ियाँ हैं, आपकी बहुत ज़्यादा रफ़ हो जाती है विंटर्स में।
तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं। ये 500 या 600 रुपीज़ की आपको मिल जाती है। इसके अंदर एक्चुअली दो पैकिंग्स आती हैं, ठीक है, दो जार आपको मिलते हैं, तो आप छोटा वाला लेके टेस्ट आउट कर लें, अगर आपको पसंद आता है तो आप बड़े वाला भी परचेज़ कर लीजिएगा। ये बहुत ही ज़्यादा, बहुत ही ज़्यादा अच्छा मॉइस्चराइज़र। आपकी एड़ियाँ जितनी भी ख़राब है ना, मतलब जितनी भी ख़राब हैं, हाथ पाँव बहुत ज़्यादा जल्दी ड्राई हो जाते हैं, सर्दियों में बहुत ही ज़्यादा ये सवेयर इशू होता है और फिर हमारे हाथ पाँव डल भी लगने लग जाते हैं क्योंकि इतनी ज़्यादा डेड स्किन जो सी है वो अपने ऊपर लेयर बना लेती है। So you can try this. और ये मेरी आधी ख़त्म हो चुकी हुई है, ये मुझे मिल ही नहीं रही थी, मैंने इसे कहीं रखा हुआ था और ये जनाब जी गुम गई थी। Let me show you, पता नहीं ओपन क्यों नहीं हो रही। So yeah this is how it looks, मतलब आधी हो चुकी है। मैं हमेशा नाइट टाइम पर इसको अपने हाथ पाँव पे लगा के सोती हूँ, ठीक है। अगर आप ग्लाइकोलिक भी यूज़ कर रहे हैं, ठीक है, उसका थोड़ा इंतज़ार करें और उसके कोई पंद्रह मिनट बाद आप इसको हाथ पाँव पे लगा सकते हैं, तो आपकी स्किन जो सी है वो एक्सफोलिएट भी हो जाएगी और हाइड्रेट भी हो जाएगी at the same time. So yes, ये थी मेरी सिंपल सी सादी सी फ्यू स्टेप्स पे depended skin care routine AM और पीएम के सेम प्रोडक्ट्स के साथ। मैं नहीं लेयर करती हूँ बेइंतहा प्रोडक्ट्स को, मैं नहीं फॉलो करती हूँ हर उस इन्फ्लुएंसर को जो दे धड़ाधड़ दे धड़ाधड़ skincare routine बता रहा होता है कि ये प्रोडक्ट भी इस्तेमाल कर लो, वो प्रोडक्ट भी इस्तेमाल कर लो, क्योंकि मुझे अपनी स्किन का पता है कि मेरी स्किन में कितनी बर्दाश्त है। हर इंसान को ये पता होना चाहिए कि उसकी स्किन टाइप क्या है, उसका स्किन के साथ इश्यू क्या है, उसकी स्किन के साथ कौन कौन से इंग्रेडिएंट सूट करते हैं, उसकी स्किन को क्या क्या चीज़ रास आ सकती है या नहीं आ सकती। Anyways, I hope so you like the video. मैं इन सब के जो लिंक होंगे वो डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दूँगी, और जिनका रिव्यू मैंने अपने चैनल पे अभी तक पोस्ट नहीं किया लेकिन आपको उन ब्रांड्स पे ट्रस्ट है, जैसे कि ये दो, ठीक है, so you can buy them, कोई मसला नहीं है। लेकिन मैं जब तक इनको ठीक तरीके से टेस्ट आउट नहीं कर देती, जब तक मैं इनका रिव्यू पोस्ट नहीं कर सक देती, मैं इनके बारे में कुछ भी नहीं कह सकती हूँ। तो यस, अपना बहुत ज़्यादा ध्यान रखिएगा, मुझे दुआ में याद रखिएगा। मिलती हूँ बहुत जल्द आपको अपनी अगली वीडियो में, तब तक अल्लाह हाफिज़।